Hey guys, I am Sapna Patni, welcome to my channel Shiksha house. दोस्तों, आज का हमारा वीडियो होने वाला है टेनिस का ग्रैंड स्लैम 2020। इस वीडियो के अंदर चारों ग्रैंड स्लैम के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और इस साल के विजेताओं को जानेंगे और इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आंसर भी करेंगे। आप सभी को ये वीडियो पूरा ध्यान से देखना है क्योंकि किसी भी एग्जाम्स में टेनिस के चारों ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट होते हैं और इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हम सबसे पहले टेनिस के चारों ग्रैंड स्लैम के बारे में कुछ डिटेल जान लेते हैं, यानी कि Australian Open, French Open, Wimbledon Open and last में आता है यूएस ओपन। ये चारों टेनिस के ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है, ये इसी ऑर्डर में आयोजित किए जाते हैं। मतलब कि साल में सबसे पहले जो पहले टूर्नामेंट आयोजित किया जाता है वो ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, उसके बाद फ्रेंच ओपन होता है, उसके बाद विंबलडन ओपन और लास्ट में यूएस ओपन होता है। पहला जो टूर्नामेंट आयोजित होता है वो ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है। इसका आयोजन हर साल मिड जनवरी से फरवरी मंथ के बीच में ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न शहर में आयोजित किया जाता है। दूसरा फ्रेंच ओपन। फ्रेंच ओपन को रोलैंड गैरोस टूर्नामेंट भी कहा जाता है और इसका आयोजन हर साल मई और जून के मंथ में होता है फ्रांस की राजधानी पेरिस में। जो तीसरा टूर्नामेंट आता है वो विंबलडन ओपन होता है। इसका आयोजन इंग्लैंड की कैपिटल लंदन में होता है और यह हर साल जून जुलाई के मंथ में आयोजित किया जाता है। और लास्ट में जो टूर्नामेंट आता है वो यूएस ओपन आता है और इसका आयोजन अमेरिका की न्यूयॉर्क सिटी में होता है और यह हर साल अगस्त से सितंबर के मंथ में आयोजित किया जाता है। तो यह कौन से ईयर में शुरू हुए ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट, यह भी जान लेते हैं। सबसे पहले विंबलडन की बात करें तो यह 1877 में शुरू हुआ है और ये चारों ग्रैंड स्लैम में सबसे पुराना टेनिस टूर्नामेंट है। और जो दूसरा आता है वो यूएस ओपन आता है जो 1881 में शुरू हुआ। तीसरा आता है फ्रेंच ओपन जो कि 1891 में शुरू हुआ और जो लास्ट आता है ऑस्ट्रेलियन ओपन 1905 में शुरू हुआ। तो ये चारों टूर्नामेंट के मैंने आपको ईयर बता दिए, तो ये भी याद रखिएगा। चलिए छोटी कुछ और डिटेल जान लेते हैं। इसमें दोनों ओर से एक एक प्लेयर या दो दो प्लेयर खेले जाते हैं, यानी कि सिंगल्स या फिर डबल्स। तो टेनिस का जो आयोजन किया जाता है वो कोर्ट पर किया जाता है और ये जो चारों ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट है वो अलग अलग कोर्ट पर खेले जाते हैं। सबसे पहले जो ऑस्ट्रेलियन ओपन खेला जाता है वो हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है, यानी कि इनकी जो सरफेस होती है वो हार्ड होती है।
इसके बाद जो टूर्नामेंट खेला जाता है वो French Open होता है और French Open को क्ले कोर्ट पर खेला जाता है, यानी कि मिट्टी के सरफेस पर खेला जाता है। तीसरा जो आता है विंबलडन आता है और जो विंबलडन ओपन को खेला जाता है ग्रास कोर्ट पर, यानी कि घास पर खेला जाता है। लास्ट आता है US Open. US Open भी ऑस्ट्रेलियन ओपन की तरह खेला जाता है हार्ड कोर्ट पर ही। तो ये मैंने आपको थोड़ा डिटेल बता दिया, इनसे भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इन सभी को ध्यान रखना। दोस्तों मैंने आपको टेनिस के चारों ग्रैंड स्लैम के डिटेल बताया और इस पार्ट से एग्जाम में इनके ऑर्डर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं या इनका क्रम भी याद रखना है। जैसे कि कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि French Open के बाद टेनिस ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट कौन सा टूर्नामेंट आयोजित होता है, तो आपका आंसर क्या होगा, Wimbledon Open. इसी तरह से Australian Open के बाद कौन सा टूर्नामेंट आता है, तो आपका आंसर होगा फ्रेंच टूर्नामेंट। तो इसी तरह से इनके ऑर्डर को लेकर कौन-कौन सा या कौन-कौन से ईयर में शुरू हुआ था, या फिर यह भी क्वेश्चन पूछते हैं कि यूएस ओपन या French Open या विंबलडन ओपन या ऑस्ट्रेलियन ओपन कौन से कोर्ट में खेला जाता है या कौन से मंथ में खेला जाता है या कौन से सिटी में खेला जाता है। अलग-अलग क्वेश्चन बन जाते हैं। तो आप ये सारा जो पार्ट है वो याद रखिए कि कौन से ईयर, कौन से कोर्ट और कौन-कौन से क्रम में ये गेम खेले जाते हैं। चलिए अब हम डिस्कस करने वाले हैं 2020 में टेनिस के चारों ग्रैंड स्लैम के विजेताओं के बारे में। सबसे पहले डिस्कस करेंगे Australian Open. 2020 में Australian Open में मेन सिंगल का खिताब जीता है नोवाक जोकोविच, जो कि सर्बिया के खिलाड़ी हैं। तो इन्होंने 2020 का Australian Open मेन सिंगल का खिताब जीता है और इस साल का Australian Open में वुमेन सिंगल का खिताब जीतने वाली हैं सोफिया केनिन, जो कि अमेरिका की खिलाड़ी हैं। सोफिया केनिन का इस साल इनका टेनिस के चारों ग्रैंड स्लैम में वुमेन सिंगल का पहला खिताब है। याद रखिएगा कि इस साल का Australian Open में मेन सिंगल के विनर हैं नोवाक जोकोविच और वुमेन सिंगल की विनर है सोफिया केनिन। चलिए नेक्स्ट French Open tournament को डिस्कस करेंगे। French Open हर साल मई जून में खेला जाता है और इस साल कोरोना वायरस के कारण इसको पोस्टपोन किया गया और यह 21 सितंबर से 11 अक्टूबर को आयोजित हुआ है। इस साल 2020 में French Open मेन सिंगल के विजेता रहे हैं राफेल नडाल, जो कि स्पेन के प्लेयर हैं। और जो राफेल नडाल हैं उन्होंने इस साल तेरहवीं बार French Open जीता है, जिन्हें French Open का किंग भी कहा जाता है क्योंकि French Open का अधिक अवार्ड इन्होंने ही जीता है। और French Open का वुमेन सिंगल का खिताब जीतने वाली हैं ईगा स्वातेक, जो कि पोलैंड की खिलाड़ी इन्हें जीता है। याद रखिएगा कि इस साल 2020 में French Open का जो खिताब मेन सिंगल जीता है वो जीता है राफेल नडाल ने, और जो वुमेन सिंगल में ईगा स्वेतेक ने खिताब जीता है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट विंबलडन ओपन टूर्नामेंट की बात करें तो 2020 में विंबलडन ओपन जून और जुलाई मंथ में होना था, लेकिन कोरोना वायरस के चलते कैंसिल कर दिया गया। यह भी याद रखना कि इन चारों ग्रैंड स्लैम में विंबलडन ओपन कैंसिल हुआ है और इसको सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दूसरी बार कैंसिल किया गया है। लास्ट टूर्नामेंट यूएस टूर्नामेंट की बात करें तो 2020 में यूएस ओपन में मेन सिंगल के विनर हैं डोमिनिक थिएम, जो कि ऑस्ट्रिया के खिलाड़ी हैं और इस साल इनका चारों ग्रैंड स्लैम में मेन सिंगल का पहला खिताब है और इस साल के 2020 में वुमेन सिंगल का खिताब नाओमी ओसाका ने जीता है, जो कि जापान की खिलाड़ी हैं। याद रखिएगा कि साल 2020 में यूएस ओपन टूर्नामेंट के विजेता मेन सिंगल के हैं डोमिनिक थिएम और वुमेन सिंगल की विजेता हैं नाओमी ओसाका। चलिए इस सीरीज़ के अब कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं कि जो भी हमने अभी तक grand slam 2020 टेनिस के रिगार्डिंग हमने पढ़ा उसके रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। 20 क्वेश्चन से ध्यान से देखिएगा और उसका आंसर करिएगा अपने मन में ही। पहला क्वेश्चन आता है कि वर्ष 2020 में कोरोना वायरस लॉकडाउन के कारण कौन सा टेनिस ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट रद्द कर दिया गया इस साल? French Open, US Open, Wimbledon Open या फिर ऑस्ट्रेलियन ओपन? आंसर करें। इसका आंसर है विंबलडन ओपन। इस साल 2020 में कोरोना वायरस के चलते विंबलडन ओपन को कैंसिल कर दिया गया। सेकंड क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट कौन सा है? US Open, Wimbledon Open, French Open या फिर ऑस्ट्रेलियन ओपन? आंसर करें। इसका आंसर है Wimbledon Open. Wimbledon Open tennis tournament का सबसे पुराना टूर्नामेंट है। अब चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन है ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 के महिला एकल का खिताब किसने जीता है? Simona Halep, Serena Williams, Garbine Muguruza या फिर सोफिया केनिन? इसका आंसर है सोफिया केनिन। सोफिया केनिन ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 का खिताब जीता है। ये अमेरिका की खिलाड़ी हैं। चलिए अब फोर्थ क्वेश्चन करते हैं। फ्रेंच ओपन 2020 के महिला एकल का खिताब किसने जीता है? Iga Swiatek, Sofia Kenin, Petra Kvitova या फिर नादिया पोदोरोस्का? इसका आंसर है ईगा स्वेतेक। ईगा स्वेतेक ने इस साल फ्रेंच ओपन का खिताब जीता है और ये पोलैंड की खिलाड़ी हैं। पांचवा क्वेश्चन है कि टेनिस ग्रैंड स्लैम 2020 के महिला एकल विजेताओं से संबंधित कौन सा विकल्प सम्मिलित नहीं है?
इसका आंसर है ऑस्ट्रेलियन ओपन। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 का खिताब सोफिया केनिन ने जीता है इस साल और यह अमेरिका की खिलाड़ी हैं, याद रखिएगा। चलिए इस सीरीज का सिक्स क्वेश्चन करते हैं, जो कि है यूएस ओपन 2020 के महिला एकल का खिताब किसने जीता है? Serena Williams, Naomi Osaka, Victoria Azarenka या फिर जेनिफर ब्रैडी। इसका आंसर है नाओमी ओसाका। नाओमी ओसाका ने इस साल 2020 का यूएस ओपन का खिताब जीता और ये जापान की खिलाड़ी हैं। चलिए सातवां प्रश्न देखते हैं इस सीरीज का, जो कि है फ्रेंच ओपन 2020 के महिला एकल विजेता ईगा स्वातेक किस देश से संबंधित है? अमेरिका, चाइना, पोलैंड या फिर स्पेन की। इसका आंसर है पोलैंड। ईगा स्वेतेक पोलैंड की खिलाड़ी हैं और उन्होंने इस साल फ्रेंच ओपन 2020 का खिताब जीता है। चलिए आठवां प्रश्न देखते हैं इस सीरीज का। निम्नलिखित टेनिस खिलाड़ियों के देश से संबंधित कौन सा एक विकल्प सम्मिलित नहीं है, कौन सा करेक्टली मैच नहीं है इस क्वेश्चन में, वो देखिए। तो इसका आंसर होगा नाओमी ओसाका, जो कि जापान की खिलाड़ी है। इन्होंने यूएस ओपन 2020 का इस साल का खिताब जीता। नवा प्रश्न इस सीरीज का, यूएस ओपन 2020 के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? नोवाक जोकोविच, Dominic Thiem, Pablo Carreno, Alexander Zverev. इसका आंसर है डोमिनिक थिएम। इस साल इन्होंने यूएस ओपन 2020 का खिताब जीता और इस साल इनका चारों ग्रैंड स्लैम में मेन सिंगल का पहला खिताब है। दसवां प्रश्न देखते हैं इस सीरीज का कि फ्रेंच ओपन 2020 के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? नोवाक जोकोविच, अलेक्जेंडर जेवरेव, राफेल नडाल या फिर डोमिनिक थिएम। इसका आंसर होगा राफेल नडाल। राफेल नडाल ने इस साल का तेरहवां खिताब जीता और इनको फ्रेंच ओपन का किंग भी कहा जाता है क्योंकि इन्होंने सबसे ज़्यादा फ्रेंच ओपन का खिताब जीता है। ग्यारहवां प्रश्न देखते हैं इस सीरीज का, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2020 के पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? Roger Federer, Rafael Nadal, Dominic Thiem या फिर नोवाक जोकोविच। इसका आंसर है नोवाक जोकोविच। इस साल 2020 ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता है और ये सर्बिया के खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न बारहवां प्रश्न है, जो कि है टेनिस ग्रैंड स्लैम 2020 के पुरुष एकल विजेताओं से संबंधित कौन सा विकल्प करेक्टली मैच नहीं है? इसका आंसर है French open. French open 2020 का खिताब राफेल नडाल ने जीता है, ना कि रोजर फेडरर, ये स्पेन के खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न तेरहवां प्रश्न है, जो कि है निम्नलिखित टेनिस खिलाड़ियों से संबंधित करेक्टली मैच नहीं, इन चारों ऑप्शन में से बताइए। इसका आंसर होगा राफेल नडाल। राफेल नडाल जो कि स्पेन के खिलाड़ी हैं, इस साल इन्होंने फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट जीता है 2020 का।
फोर्टीन्थ क्वेश्चन देखते हैं इस सीरीज का, यूएस ओपन 2020 के पुरुष एकल विजेता डोमिनिक थिएम किस देश से संबंधित है? अमेरिका, सर्बिया, जर्मनी या ऑस्ट्रिया?
इसका आंसर है ऑस्ट्रिया। इस साल 2020 यूएस ओपन का खिताब डोमिनिक थिएम ने जीता है। अगला प्रश्न फिफ्टींथ क्वेश्चन इस सीरीज का, अब तक टेनिस ग्रैंड स्लैम के चारों टूर्नामेंट में महिला एकल का सर्वाधिक खिताब किसने जीता है? इसका आंसर है Margaret Court. Margaret Court Australia की खिलाड़ी हैं, इन्होंने 24 बार ये टाइटल जीता है ग्रैंड स्लैम का। और सेकंड है सेरेना विलियम्स, ये अमेरिका की खिलाड़ी हैं, इन्होंने 23 बार ये टाइटल जीता है। तो मैंने आपको क्या बताया, सबसे ज़्यादा किसने जीता है? मार्गरेट कोर्ट, और सेकंड जो है सेरेना विलियम्स। तो इन दोनों को आप याद रखिएगा।
सोलहवां प्रश्न देखते हैं इस सीरीज का, अब तक टेनिस ग्रैंड स्लैम के चारों टूर्नामेंट में पुरुष एकल का सर्वाधिक खिताब किसने जीता है? इन चारों ऑप्शन में से बताइए। इसका आंसर है राफेल नडाल और रोजर फेडरर, दोनों ही हैं। इस साल राफेल नडाल ने ट्वेंटी टाइटल जीता है और पहले से ही रोजर फेडरर के ट्वेंटी टाइटल जीत चुके हैं, तो दोनों को मिलाकर बराबर बराबर ट्वेंटी टाइटल इन्होंने जीते हैं। तो ये दो हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा सर्वाधिक खिताब जीता है। अगला प्रश्न है सत्रहवां प्रश्न, जो कि टेनिस ग्रैंड स्लैम के चारों टूर्नामेंट के आयोजन का सही क्रम क्या है, ये बताइए। ये मैंने आपको पहले ही बताया था कि इस टाइप से क्वेश्चन बन जाते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑस्ट्रेलियन, फ्रेंच, विंबलडन और यूएस, ये चार इसके क्रम याद रखिएगा। अठारहवां प्रश्न देखते हैं इस सीरीज का, जो कि है टेनिस ग्रैंड स्लैम का विंबलडन ओपन टूर्नामेंट कहाँ पर आयोजित होता है? Melbourne Australia, London England, Paris France या न्यूयॉर्क अमेरिका। इसका आंसर है इंग्लैंड की राजधानी लंदन में आयोजित होता है हर साल। अगला प्रश्न है उन्नीसवां प्रश्न, जो कि है टेनिस ग्रैंड स्लैम का फ्रेंच ओपन टूर्नामेंट किस कोर्ट पर खेला जाता है? इस टाइप के क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही बताए थे, hard court, grass court, clay court या नन ऑफ द अबव. इसका आंसर है क्ले कोर्ट। क्ले कोर्ट पर खेला जाता है French Open tournament tennis grand slam. ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा ये प्रश्न भी। अगला जो कि लास्ट प्रश्न है इस सीरीज का, टेनिस ग्रैंड स्लैम का पहला टूर्नामेंट कौन सा होता है? ये इसके सीरीज भी मैंने अभी आपको बताए थे थोड़ी देर पहले। जो इसका आंसर है ऑस्ट्रेलियन ओपन है। जो ओपन टूर्नामेंट होता है सबसे पहला वो ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, उसके बाद फ्रेंच ओपन होता है जिसको रोलैंड गैरोस टूर्नामेंट भी कहते हैं, विंबलडन ओपन होता है, और जो लास्ट टूर्नामेंट होता है वो यूएस ओपन होता है। चलिए इस साल 2020 का ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट से रिलेटेड मैंने चारों ग्रैंड स्लैम आपको कंप्लीट करा चुके हैं, उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन भी आपको करा चुके हैं। तो आप इसको ध्यान से पढ़िएगा और इस क्वेश्चन को प्रैक्टिस कीजिएगा और जो भी मैंने एक एक चीज़ आपको बताई उसको ध्यान से पढ़ के लर्न कीजिएगा। चलिए धन्यवाद आपको। यह वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। तो इससे क्या होगा कि लोगों को जो भी एग्ज़ाम से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो वो बहुत बेहतर तरीके से इस क्वेश्चन को लर्न कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। ठीक है, thank you.